क्या सच्ची में काम करते हैं affirmations? चलो आज बात करेंगे इसके बारे में। मैं इस पे एक वीडियो डाल चुका हूं, पर आज इसको थोड़ा ढंग से और समझाते हैं, इसको और थोड़ा क्लैरिफाई करते हैं ताकि लोग इसके प्रोसेस का ढंग से यूज कर पाए। Affirmations काम करते हैं, जरूर करते हैं, पर आपको उनको ढंग से करना आना चाहिए। पूरी की पूरी जो इंडस्ट्री है सेल्फ हेल्प की, जो सारे वीडियोस मिलते हैं ऑनलाइन, ज्यादातर इसको अच्छी तरह से नहीं समझाते। तो आज इसको ढंग से हम एड्रेस करते हैं कि कैसे काम करता है। Welcome friends, welcome to the vibrational channel. मेरा नाम जतिन है। चालू करते हैं यहां पर क्या Affirmations काम करते हैं, do they really work? तो यहां पर मैं बता चुका हूं बिल्कुल काम करते हैं, बट कैसे करते हैं वो क्वेश्चन है। देखो, आपकी जो डेफिनेशन है, कैसे आप डिफाइन करते हो एक वर्ड को। जैसे अगर आपको मान लीजिए मान लीजिए आपकी Affirmations हैं I am rich, I am powerful, I am hard working. तो hard working, rich, good looking, powerful, उनकी डेफिनेशन क्या है? अच्छा देख, देख, देखो, जैसे मैं बोलता हूं मैं स्ट्रांग हूं, मैं बोलता हूं मैं बहुत स्ट्रांग हूं। अब मैं शायद सिर्फ 50 केजी ही उठा पाऊं, और अगर कोई दूसरा पर्सन बोलता है मैं स्ट्रांग हूं तो वो 100 केजी उठा पाए, कोई तीसरा पर्सन सिर्फ 20 केजी उठा पाए। तो हर पर्सन की वो जो डेफिनेशन है वो चेंज होती रहती है क्योंकि उनका पर्सपेक्टिव अलग है। अगर आप बोलते हो I am rich, तो क्या होता है रिच, कितना होता है रिच? प्लस हर एक वर्ड जो है हमारी जो लाइफ टाइम में जो डेफिनेशन है हम खुद डिफाइन करते हैं। अब जब पहली बार हमने सुना होगा the word जैसे हार्ड वर्किंग या रिच, तो वो डेफिनेशन क्या थी? अगर मान लो आप पहली बार जब एक बच्चे थे और आपकी मॉम या डैड बोलते हैं कि रिच का मतलब ये होता है कि कोई बहुत अमीर होता है जिनके पास बहुत ज्यादा पैसा होता है, जैसे ये देख लो तुम्हारे अंकल हैं, अब वो एग्जाम्पल देते हैं आपके पेरेंट्स, देखो आपके ये जैसे अंकल, ये चाचा चाची। पर अगर आप को ये पता है कि आपके चाचा चाची बहुत ही अच्छे लोग नहीं हैं और उनमें बहुत ज्यादा घमंड है, तो आप क्या करते हो, आप जो रिच वर्ड है उसको कनेक्ट करते हो घमंड से, उसको कनेक्ट करते हो क्रूअल या ग्रीडी, ग्रीड से कनेक्ट कर सकते हो। अब ये तो आपने कनेक्शन कर लिया। अब ऐसे करके सारे जो वर्ड्स हैं वो सारे कनेक्टेड होते हैं दूसरे वर्ड्स से। अब क्या होता है, अब आपका जो नेचर है, आपका जो नेचर है, जिस जिस नेचर के साथ आप पैदा हुए थे, उस हिसाब से आप ये बोलते हो कि मैं ग्रीडी कभी नहीं होना चाहता, मैं कभी भी घमंडी नहीं होना चाहता।
और अगर आप ये सोचते हो कि अमीर होना घमंडी है तो आप कभी भी अमीर नहीं हो पाओगे, क्योंकि आप ये सोचते हो कि आपको घमंडी होना पड़ेगा। पर आपका जो इंटरनल नेचर है वो इतना स्ट्रांग है कि आप ये बोलते हो कि कुछ भी हो जाए मैं कभी भी घमंडी नहीं होऊंगा। तो इसलिए इसलिए काफी सारे लोग अमीर नहीं हो पाते। और इसी कारण काफी सारे लोग जो मैनिफेस्ट करना चाहते, जैसे मैं गुड लुकिंग होना चाहता हूं या चाहती हूं, या फिर मैं पावरफुल होना चाहता हूं, पर अगर आप ये कनेक्ट करते हो कि पावरफुल लोग दूसरे छोटे लोगों को दबाते हैं, या अगर आपके क्लास में कोई बड़े-बड़े लोग थे जो आपकी रैगिंग करते थे, तो वो आप कभी भी पावरफुल नहीं हो पाओगे, क्योंकि आप ये सोचते हो कि वो लोग जो थे मेरी क्लास में जो मुझे दबाते थे वो अच्छे नहीं थे और मैं उनकी जैसा कभी नहीं होना चाहता, तो इसलिए मैं पावरफुल नहीं हो पाऊंगा क्योंकि काम नहीं करेगा। वैसे ही करके गुड लुकिंग, अगर आप ये सोचते हो कि कोई एक्टर एक्ट्रेस बहुत गुड लुकिंग है, बहुत ब्यूटीफुल है, और उनसे आप पहली बार जाके मिलते हो, आपको सड़क पे दिखते हैं वो, और वो आपको हाई भी नहीं करते, आप ऑटो ऑटोग्राफ मांगने गए थे, आपको हाई भी नहीं करते, तो आप ये सोचते हो कि यार ये एक्टर एक्ट्रेस में बहुत घमंड है, मैं कभी ऐसा नहीं होना चाहता। और अगर आप ये सोचते हो कि वो ब्यूटीफुल है, वो हैंडसम है, तो आप एक तरीके से वो कनेक्शन बैठा लेते हो इंटरनली, आपको कॉन्शियस माइंड में वो आएगा नहीं, वो अनकॉन्शियस बिहेवियर आपका। तो अब ये तो पता चल गया कि डेफिनेशंस ऐसी होती है। अब इसको चेंज कैसे करें? देखो Affirmations अगर आप ढंग से काम करोगे तो आपको एक चीज का बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा, वो है वो सच्चे होने चाहिए, वो सच्चे होने चाहिए। अगर मान लो आप चाहते हो कि आपकी लाइफ में पैसा आए, बहुत सारा पैसा आए, तो आप ये नहीं बोलोगे कि I am rich, क्योंकि वो बहुत ही बड़ा जंप है। आपको छोटे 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 कदम लेकर ऊपर चढ़ना है, और वो छोटे छोटे कदम कैसे करोगे? जो आपको लगता है नेक्स्ट सच है आपका, नेक्स्ट ट्रूथ है। तो आपकी Affirmations ऐसे बनेंगे, I am becoming more conscious, I am becoming more and more wealthy, I am making, I am creating more sources of wealth for me. मैं अपने लिए और भी ज्यादा अलग अलग सोर्सेज बना रहा हूं जिस, जिसके थ्रू मेरे को पैसे आएंगे, या मैं the amount of work I am putting in will bring money to me, जितना मैं काम कर रहा हूं उतना मेरे पास पैसा आएगा। कि ऐसे करके आप उसको कनेक्ट करोगे इस तरीके से जो आपकी माइंड के लिए आपको लगेगा कि अच्छा हाँ चलो मेरे को इस चीज पे विश्वास है। तो जैसे कुछ स्टेटमेंट्स मैंने यहां पर लिखे हैं, I am becoming more conscious, I am creating more ideas for making money, मैं और भी अलग अलग आइडियाज बना रहा हूं जिसके थ्रू मुझे पैसा मिलेगा। I am creating new life for myself, अब ये बहुत ही अच्छा Affirmation है, I am creating a new life for myself, या I am creating a new lifestyle for myself. Every day I am learning new things about me, every day I am learning new skills from other people.
Every day I am learning new things from YouTube. ऐसे करके आप Affirmations बना सकते हो। दूसरा यहां पर मैंने लिखा है my self worth, my self worth is not connected to any amount of work I do. मेरा जो खुद का आत्ममूल्य है वो किसी भी काम से रिलेटेड नहीं है कि मैं अपने आप को जज नहीं करता कि मैं इतना काम करूंगा, अगर मैंने पूरे घर की सफाई की तब मैं अच्छा इंसान हूं, पर अगर मैंने घर की सफाई नहीं की तो फिर मैं बहुत ही लेजी और मैं बहुत ही अनडिसिप्लिन्ड पर्सन हूं। अगर आप ऐसे कनेक्शन बिठाते हो तो वो अच्छी चीज नहीं है। तो इसी चीज का आप फायदा उठा के एक Affirmation ऐसे बना सकते हो। ये बहुत ही अच्छा Affirmation है, money is energy and I have lots of energy. Money is energy and I have lots of energy. अब आपने वही लिंक लिंक बिठा लिया कि बोल रहे हो कि मनी सिर्फ और सिर्फ एनर्जी है और मेरे पास मेरे बॉडी में भी एनर्जी है, तो मैं उस बॉडी की एनर्जी और मनी को मनी की एनर्जी को एक ही मानता हूं। अब उससे क्या होता है, अब जैसे ही आप नोटिस करोगे जितनी एनर्जी आपकी बॉडी में उतनी एनर्जी बढ़ती जाएगी, और आपने लिंक बिठा दिया कि आपकी बॉडी में जो एनर्जी है वो बाहर की एनर्जी से इक्वल है, तो जैसे ही आप अपनी बॉडी की एनर्जी उठाओगे तो बाहर की एनर्जी भी बढ़ेगी, आपके पैसे भी बढ़ेंगे। तो ये Affirmation बहुत अच्छा है। तो ऐसे करके आप अपनी क्रिएटिविटी यूज करके कैसी भी Affirmation बना सकते हो। एक और Affirmation मैं बना बता चुका हूं जो बहुत ही अच्छा है, every day in every way I am getting better and better. बहुत ही सिंपल Affirmation है, इसमें आपको स्पेसिफिक होने की जरूरत नहीं है। काफी सारे लोग बोलते हैं कि आपको जो आपके गोल्स बनाने हैं या आपको Affirmation बहुत ही स्पेसिफिक होना चाहिए कि by this date I have this much money, this much money. अब क्या होता है उससे आप बहुत ज्यादा अटैचमेंट क्रिएट कर लेते हो, आप बहुत ही ज्यादा रेजिस्टेंस क्रिएट कर लेते हो कि मुझे पैसे सिर्फ और सिर्फ इस बिजनेस से आने चाहिए और इतने पैसे आने चाहिए और इस डेट पे आने चाहिए। बल्कि यूनिवर्स आपके लिए दूसरी जगह पे बोरी बढ़कर पैसे कलेक्टेड पड़े हैं आपके लिए, बहुत सारे दरवाजे खुले हुए हैं, बट आप उसी डायरेक्शन में देख रहे हो तो क्या होगा, वो दरवाजा नहीं खुलेगा। इसलिए आपको जो Affirmations हैं अपनी क्रिएटिविटी से यूज करके यूज कर सकते हो। और इसलिए ये जो Affirmation है every day in every way I am getting better and better. और दूसरा Affirmations है सर्कमस्टेंसेस do not matter. मेरी जो लाइफ में परिस्थितियां हैं वो मायने नहीं रखती, सिर्फ और सिर्फ मेरा स्टेट ऑफ बीइंग, मेरा जो अभी मूड है वो मैटर करता है। Circumstances do not matter, only my state of being matters. ये मैं हमेशा अपने आप को बोलता रहता हूँ, जब भी मैं कभी कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन में होता हूँ या कभी भी मैं टेंशन में आ जाता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि circumstances do not matter, only my state of being matters. Automatically मेरा मूड चेंज हो जाता है, मेरे बॉडी की जो एनर्जी लेवल है वो चेंज हो जाती है। तो ये दो Affirmations हैं। और एक और बड़ी चीज़ ये है कि आपको जो Affirmation करने हैं वो करने हैं पांच मिनट तक फुल अटेंशन के लिए। सुबह उठते हो, meditation कर लिया, meditation के बाद आप डायरी निकालिए और ये चीजें लिखना चालू कर दीजिए।
लिख कर Affirmation करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, और अगर बोल के भी करते हो तो आईने के सामने बोल कर करिए, और ऐसे बिल्कुल आंखों में आंखें डाल के आईने में खुश होके चेहरे पे स्माइल डाल के ऐसे ये पॉजिटिव जो सच वाले Affirmations है वो बोलिए। अगर आप करते हो ये तो आपकी आपकी बॉडी में आपको एक सेंसेशन महसूस होगी। अब जैसे ही आप ये करते हो, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे ही आप ये करते हो, इसको करने के बाद पांच मिनट बाद बिल्कुल अटैचमेंट मत रखिए। अब वो चीज सच होगी नहीं होगी आपको कुछ नहीं लेना देना उससे, आप बिल्कुल अटैचमेंट नहीं रख रहे, आप अपने दिन में लग जाते हो बिल्कुल कॉन्शियस माइंड के साथ कि ये थॉट वापस आपके माइंड में नहीं आए, क्योंकि जितना आप लेकर आओगे अपने माइंड में उतना आप अटैचमेंट क्रिएट कर रहे हो, और जितना आप अटैचमेंट क्रिएट कर रहे हो उतने ही कम चांसेस होंगे कि ये पूरा होगा। सो, ये ट्राई कीजिए, ये Affirmation का नया तरीका है, स्पेसिफिक होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल इजी गोइंग, जैसे आपकी इच्छा हो वैसे करिए। सो थैंक यू एवरीवन। अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो प्लीज पूछिए। थैंक्स।